Hello everyone, welcome back to Target for IQ. मेरा नाम है वैभव। जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारी इंडियन कोर्ट्स में जो भी केसेस अभी पेंडेंसी में चल रहे हैं वो काफ़ी लंबे समय तक चल रहे हैं। किसी किसी केसेस में तो 14 साल 15 साल हो गए हैं और अभी तक कोई judgement नहीं आया। इसी को ध्यान में रखते हुए हमारी गवर्नमेंट और judiciary ने मिलकर एक Digital कोर्ट्स का एस्टेब्लिशमेंट किया है। कौन से देश, आ, कौन से स्टेट में ये court एस्टेब्लिश हुई है, किस इस court, आ, किस justice ने, किस न्यायाधीश ने इस court का उद्घाटन किया है, आइए जानते हैं, जो आपके करंट अफेयर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट हो सकता है। India's first digital court 24/7 is dedicated to handling cheque bounce case. यानी कि ये जो Digital कोर्ट बनाई गई है वो 24 घंटे खुली रहेगी, आप कभी भी इस court में जाकर अपना केस दायर कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस court में किस मैटर से रिलेटेड, अ, चीजें दायर होंगी, वो होंगी आपकी चेक बाउंस से रिलेटेड, यानी N I A negotiable instrument act से रिलेटेड आपका मैटर चलेगा। अब ये court कहाँ पे एस्टेब्लिश हुई है? ये हुई है केरला के कोल्लम में, कोल्लम राज्य में केरला के एस्टेब्लिश हुई है। The initiative will ensure court process are conducted online right from filing stage through case registration, admission, appearance, hearing and passing of judgments and orders. जैसा कि हम सब जानते हैं, जब court में केस फाइल होता है उसके बाद समन्स इशू होते हैं, पार्टीज को बुलाया जाता है, विटनेसेस का एग्जामिनेशन होता है, पार्टीज का एग्जामिनेशन होता है, उसके बाद आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, जजमेंट्स होते हैं। अब ये जितने का जितना सारा प्रोसेस है उसको अब ये Online प्लेटफॉर्म के थ्रू होगा, यानी कि पार्टीज को पर्सनली court में उपस्थित होने की जरूरत नहीं है। पार्टीज Online माध्यम से अपना केस को दायर करेगी, अपने केस को एग्जामिन करेगी, अपने केस को लड़ाई, अ, अ, लड़ेगी थ्रू एडवोकेट्स और judgement मिल जाएगा। यानी कि पहला Digital, यानी कि जितना भी प्रोसेस होगा वो सारा आपका डिजिटलाइज्ड अब हो चुका है। Depending on its success new on courts may be establish across the state. यानी कि यहाँ पे बात करी गई कि ये जो एक स्टेप लिया गया है Digital कोर्ट का, अगर ये सफलतापूर्वक कार्य करता है, यानी कि सक्सेस मिलती है इस काम में, तो आगे इस स्टेट में यानी केरला स्टेट में फर्दर और कोर्ट्स को भी एस्टेब्लिश किया जाएगा। The initiative has automated the entire life cycle of a case. रफली cheque bouncing case constitute 10% of total, total cases. यानी कि यहाँ पे ये बात करी गई है कि इंडिया में जितने भी केसेस हैं, चाहे क्रिमिनल हो या सिविल हो, इन दोनों केसेस को मिलाकर, इन दोनों मैटर्स को मिलाकर अकेला 10% जो मैटर है वो आपका चेक बाउंस केस से रिलेटेड है, और इसीलिए ही Digital कोर्ट बनी और पहला ही जो मैटर यहाँ पे डाला गया वो चेक बाउंस केस का डाला गया। Hence automation means the productivity goes up and pendency goes down. यानी कि इस Digital कोर्ट के माध्यम से क्या होगा, जो केसेस हैं आपके वो जल्द ज्यादा से ज्यादा डाले जाएंगे, इंस्टीट्यूट किए जाएंगे और जल्दी से जल्दी उनका निपटारा कर दिया जाएगा।
सिमिलरली मोटर व्हीकल एक्ट के भी 10% केसेस हैं, यानी कि जहां पर 10% केसेस आपके एनआई एक्ट के थे वहीं 10% केसेस आपके मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर आते हैं। तो अभी स्टार्टिंग करी गई है एनआई एक्ट की चेक बाउंस केस से रिलेटेड, इसमें आपको सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेगी, तो फर्दर स्टेट, केरला स्टेट में आपकी फर्दर Digital कोर्ट्स बनाई जाएंगी और उस कोर्ट्स में आपके मोटर व्हीकल एक्ट को इंक्लूड किया जाएगा। The on court project will begin accepting case from September 2024। और जो ये Digital कोर्ट हमारी बनी है ये कब से लागू हो जाएगी, कब से शुरू हो जाएगी? ये हो जाएगी इसी वर्ष के सितंबर के महीने से, ठीक। और अगेन वही चीज मैंने आपको बताई, चेक डिसऑनर केसेस इसमें डील की जाएगी। It will offer support and guidance to litigates informing them their case status in real time. इससे क्या होगा, जो पार्टीज होंगी उनको वास्तविकता टाइम में कि अब हमारे केस किस स्टेज पे पहुंचा है, उसमें अब क्या होना है, वो टाइम टू टाइम उनको अपडेट मिलती रहेगी Digital कोर्ट के माध्यम से। The court will linked up linked with important institutions such as bank, police, making the exchange of information as a breeze. ठीक, बैंक के साथ, पुलिस के साथ इनका एक लिंक बनाया जाएगा, यानी जो भी इंफॉर्मेशन है वो सिंक कराई जाएगी जिससे टाइम हमारा बचे, ठीक, क्योंकि अब डिजिटलाइज्ड ये कोर्ट है, जो भी प्रोसेस होगा वो सारा डिजिटलाइज्ड होगा, बैंक के साथ इसका लिंकअप होगा, पुलिस के साथ इसका लिंकअप होगा, पार्टीज के साथ लिंकअप होगा, यानी कि जो केस में चल रहा है वो आपको एज अ मैसेज या आप Digital कोर्ट के ऐप पे जाके सारे जो इंफॉर्मेशन है उसको एक्सेस कर सकेंगे कि हमारे केस में चल क्या रहा है। Online dispute resolution system developed by the Kerala judiciary was also launched by the Justice Gavai. अब ये जो Digital कोर्ट हमारी जो स्टैब्लिश हुई है केरला में, इसको जो उद्घाटन किया है वो हमारे justice गवई ने किया है। वैसे आने थे हमारे chief justice of India, but उनकी हेल्थ इशू की वजह से इनका जो उद्घाटन किया इस कोर्ट का वो किया है justice गवई ने। अब क्या हुआ, केरला judiciary ने ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन को भी इस कोर्ट में इंट्रोड्यूस किया, यानी कि अगर दो पार्टीज के बीच में किसी भी मैटर से रिलेटेड डिस्प्यूट है तो अब वो आप ऑनलाइन माध्यम से भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। इस कोर्ट, इस कोर्ट में ये चीज भी इंट्रोड्यूस कराई गई। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि पहली Digital कोर्ट कहां पे स्टैब्लिश हुई, किसने करा, उस कोर्ट में कौन से मैटर्स डील होंगे, और अगर ये सफलतापूर्वक ये काम चला तो केरला स्टेट में फर्दर और भी Digital कोर्ट्स एस्टेब्लिश की जाएंगी। Thank you.